15 वक्त की पाबंदी अरीज स्कूल पहुंची तो दौा हूँ चुकी थी तालबात अपनी जमात में जाच चुकी थी आज वो स्कूल देर से पहुंची थी उस्तानी साइबा ने पूछा अरीज क्या बात है आज तुम देर से स्कूल पहुंची हो अरीज जी राद देर से सोई थी उस्तानी साहिबा क्या आपने स्कूल से मिलने वाला घर का काम किया है अरीज नहीं उस्तानी साहिबा उस्तानी साहिबा तो फिर आपकी राद को देर से सोने की वज़ा क्या थी अरीज शर्मिंदा होते हुए आश्टा से टेल्वीजन पर किट-किट का मैं देख रही थी उस्तान निसाइबा समझाते हुए अरीज वक्त बहुत किम्ती चीज है इसकी कदर करो हर काम वक्त पर होना चाहिए जल्दी सोना और सवेरे उठना बहुत अच्छी आदत है वक्त पर स्कूल परचना जरूरी है परहाई और तफ्रीक का वक्त मकरर होना चाहिए आश्टा हमारे टेल्वीजन देखने का भी वक्त मक्सूस होना चाहिए मगर पहले स्कूल का काम करना जरूरी है उस्तानी साइबा शाबाश तुमने बहुत अच्छी बात की बच्चो एक बात ज्याद रखो जो बच्चा अपना सारा वक्त सिर्फ खेल कूद में जाया करता है इसका दिल परहाई से उचाट हो जाता है हमें खेलने के वाक्त खेलना और पढ़ने के वाक्त पढ़ना चाहिए वाक्त की पाबंदी ना करने वाले जिन्दगी में कामयाब भी हासिल नहीं कर सकते